हेलो एवरीवन, आज है सेकेंड जनवरी और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Jio Financial Services के बारे में। देखिए, आज अगर हम देखें तो एक डिक्लाइन आया ज़रूर था, लेकिन फॉरेन से रिकवरी भी लौटती हुई नजर आई। अभी के टाइम पर आज दिन जियो में, जियो फाइनेंशियल में कोई गिरावट नहीं है और देखा जाए तो पिछले एक महीने में हालांकि गिरा ज़रूर है, ढाई सौ रुपये से लगातार गिर रहा है ये। और बात करेंगे कि इस कंपनी में चल क्या रहा है, क्योंकि देखो पर्दे के पीछे बहुत कुछ चल रहा है और एक दो महीने बाद आप यहाँ पर बहुत सारी खबरों का बाज़ार यहाँ पर गर्म भी होगा। कई सारी खबरें आप सुनेंगे यहाँ पर और डिस्कस करेंगे यहाँ पर इसके बारे में। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो दे, देखा जाए तो एक झटके में तेज़ी बनी थी, बाद में लंबे समय से अगर आप देखो तो गिरावट ही यहाँ पर चल रही है। लेकिन देखो आप इस कंपनी को इग्नोर नहीं कर सकते। देखो इसके वैल्यूएशन के ऊपर बहुत सारे क्वेश्चंस आप उठा सकते हो, ठीक है, लेकिन आप इसको इग्नोर नहीं कर सकते क्योंकि इसका जो पी है वो भी 4800 के आसपास है, जो कि भैया सबसे हाईएस्ट कह सकता हूँ मैं इसको। और देखा जाए तो आने वाले टाइम में ये उस पी को जस्टिफाई भी कर लेगा, क्योंकि कई सारे बिजनेसेस अगर आप देखोगे तो वो अभी रिसेंटली इनके आपको नज़र आए हैं खुलते हुए। अगर मैं इनके इंश्योरेंस बिजनेस की बात करूँ यहाँ पर, तो भाई साहब इंश्योरेंस बिजनेस के साथ साथ लेंडिंग का भी इनका जो बिजनेस है यहाँ पर, तो देखा जाए तो जियो ने अपने जो लेंडिंग बिजनेस है उसको किक ऑफ करा ज़रूर है मर्चेंट लोन, कंज्यूमर लोन को, को लेकर। तो यहाँ पर lenders is offering digital personal loan up to three lakh through my sorry through Jio Finance and my Jio mobile application to salaried और सेल्फ एम्प्लॉयड बोरोवर जिनकी एज 23 से 58 इयर्स के आसपास की है। तो देखा जाए तो लेंडिंग बिजनेस धीरे धीरे अब स्टार्ट होना शुरू हो चुका है। इनके इंश्योरेंस बिजनेस में शुरू होने में टाइम लगेगा अभी, क्योंकि अभी अगर आप देखोगे तो 31 जुलाई के पिछले साल की ये खबर थी जब इन्होंने इंश्योरेंस को लेकर, देखो लाइसेंस चाहिए होता है, ठीक है, अगर आप ऐसे अपना इंश्योरेंस बिजनेस शुरू नहीं कर सकते हो, लाइसेंस चाहिए होता है उसके लिए। और जनरली ये जो लाइसेंस है वो 6 से 8 महीना लेता है। और अगर आप ये खबर देखोगे तो वो 31 जुलाई की खबर थी, अगस्त मान लो आप यहाँ पर, ठीक है, तो 5 महीने पुरानी खबर यह है ये। और तब ये कहा जा रहा था कि रेगुलरली अगर आप देखोगे तो 6 से 8 महीने लगते हैं आपको इंश्योरेंस के लाइसेंस मिलने में। तो बहुत जल्दी आप ये भी खबर सुनोगे कि इनको इंश्योरेंस का भी लाइसेंस मिल मतलब मिल गया है। और अगेन इस खबर का भी बहुत बड़ा इम्पैक्ट पड़ेगा, याद रखिएगा। और जिस तरीके से इनकी खुद की माई जियो ऐप है, ठीक है, आप अगर अपने मोबाइल को रिचार्ज करते हो, अगर आपके पास जियो का सिम है, आप मोबाइल रिचार्ज के लिए उसका इस्तेमाल करते हो, और सबसे ज़्यादा अगर आप देखो तो भैया माई जियो के यूज़र्स होंगे टेलीकॉम में अगर हम बात करने जाए तो।
तो कहीं ना कहीं उसका भरपूर इस्तेमाल करा जाएगा अपने लेंडिंग बिजनेस को पुश करने के लिए, अपने इंश्योरेंस बिजनेस को भी पुश करने के लिए, क्योंकि वहाँ पर आपको इंश्योरेंस का एक अलग से टैप देने में उनका कुछ जाने वाला है नहीं, जैसे कि लेंडिंग का वो टैप दे रहे हैं। और यही सारी चीज़ें होगी। और जहाँ तक बात करें वॉल्यूम्स को लेकर, तो आज 53 लाख से भी ज़्यादा की क्वांटिटी में शेयर यहाँ पर ट्रेड होते नजर आए। इतना ही नहीं, कंपनी अगर आप देखोगे तो according to money control user hundred percent लोग कह रहे खरीदार को, मतलब खरीदारी करो, बेचने की बात कोई नहीं कर रहा है, मैं भी नहीं करूंगा यहाँ पर। मैं लंबे समय से कह रहा हूँ, देखो यार बाय ऑन डिप्स का नजरिया आपका यहाँ पर होना चाहिए। और देखो ये जो अलग अलग सर्विसेज कंपनी शुरू कर रही है, चाहे अभी देखो अभी अभी तो इनका डिजिटल पेमेंट का भी है, जिसकी सीधी टक्कर फ़ोनपे पेटीएम के साथ होने वाली है इनकी, तो वो भी बिजनेस है इनका। और सबसे पहले जो साउंड बॉक्स उन्होंने अपने एग्जीक्यूट कर ली है, टेस्टिंग वगैरह सब हो चुका है, इसको भैया अपने ही स्टोर्स पे लगा देने में कोई कुछ नहीं जाने वाला इनका, अपने खुद के स्टोर्स पे लगा देंगे इनको, ठीक है, चाहे वो आजियो का स्टोर्स हो, रिलायंस स्मार्ट का स्टोर्स हो, ठीक है, रिलायंस रिटेल का स्टोर्स हो, ये लग जाएंगे वहाँ पर। और जहाँ तक बात करें इनके रेवेन्यू, देखो तो उतने अच्छे थे नहीं अब तक, लेकिन आगे होते नज़र आ सकते हैं। अभी भी मुझे दिसंबर क्वार्टर से उतनी ज़्यादा उम्मीदें नहीं हैं, लेकिन मुझे इसके बाद के मार्च से थोड़ी बहुत उम्मीदें हैं। मुझे जून क्वार्टर से उम्मीद और ज़्यादा बड़ी है, उसके बाद सितंबर क्वार्टर से उम्मीद और ज़्यादा बड़ी है, क्योंकि धीरे धीरे बिजनेस जो इनके हैं वो सारे पैन आउट होते नज़र आएंगे आपको। और जहाँ तक बात करी जाए कंपनी को लेकर, तो कंपनी में अगर आप इनके रेवेन्यू देखोगे तो ठीक ठाक है, उतने अच्छे आपको लगेंगे नहीं, नहीं अच्छे लगेंगे आपको इन, इनके रेवेन्यू उतने अच्छे। लेकिन एक चीज़ ये भी है कि धीरे धीरे आपको यहाँ पर तेज़ी भी देखने को मिलेगी, धीरे धीरे आपको यहाँ पर तेज़ी देखने को मिलेगी। अभी अगर आप इनके रेवेन्यू देखोगे तो आपको प्रॉफिट ज़्यादा दिखता है। उसकी वजह यह है कि एक बहुत बड़ा अमाउंट जो है वो डिविडेंड के फॉर्म में आता है रिलायंस इंडस्ट्रीज़ से, क्योंकि रिलायंस इंडस्ट्रीज़ में छः परसेंट का जो स्टेक है वो जियो फाइनेंशियल्स के पास है, तो बहुत बड़े शेयर्स हो गए वो, तो उसका जो डिविडेंड है वो भी इनको तकरीबन 200 करोड़ से भी ज़्यादा का डिविडेंड इनको मिला था अभी लास्ट क्वार्टर में, तो ये है। और जहाँ तक बात करें वैल्यूएशन की, तो देखो यार चार हज़ार सात सौ पैंसठ का इसका पी रेशियो ये काफ़ी हाई है इसके बाकी के कंपटीटर के मुकाबले, लेकिन इनके रेवेन्यू बिजनेस बहुत कम है। इनके ऑपरेशनल फॉर्म रेवेन्यू अगर आप देखोगे तो वो बहुत कम है, क्योंकि देखो बिजनेस अभी तक थे ही नहीं, अभी धीरे धीरे एस्टैब्लिश्ड हो रहे हैं। अभी इंश्योरेंस का इनको लाइसेंस मिला नहीं है, मिलेगा वो बिजनेस शुरू होगा। अपने डिजिटल पेमेंट का बिजनेस अभी तक इन्होंने शुरू किया नहीं है, शुरू करेंगे वहाँ से आएगा, ठीक है। क्रेडिट कार्ड का जो बिजनेस है वो धीरे धीरे सेटअप कर रहे हैं, वो शुरू होगा, वहाँ से रेवेन्यू प्रॉफिट बढ़ेंगे। इनका जो असेट मैनेजमेंट का जो बिजनेस है वो धीरे धीरे अभी स्टार्टअप होना बाकी है, स्टार्ट होना बाकी है, वो शुरू होगा, वहाँ से पैसा आएगा। तो आप एक तरीके से ये सोचो कि भाई साहब ये बहुत बड़े पैमाने पर हर जगह आपको देखने को मिलेंगे। और सबसे बड़ी बात इनकी ये है कि इनके पास वो टेक है, जो ये सारी चीज़ें कर सकते हैं। डेटा इनके पास बहुत ज़्यादा है जिसका ये बहुत अच्छे से लेवरेज उठा सकते हैं। जहाँ तक बात करें इनके शेयर होल्डिंग को लेकर तो प्रमोटर लगातार खरीदारी भी कर रहे हैं। लिस्टिंग से लेकर अब तक जियो में इनके जो प्रमोटर रिलायंस है उन्होंने 8 करोड़ से भी ज़्यादा के शेयर्स खरीद लिए हैं लिस्टिंग से लेकर अब तक। म्यूचुअल फंड्स डोमेस्टिक और एफआईएस लगातार बेच ज़रूर रहे हैं। 4.71% की होल्डिंग म्यूचुअल फंड्स के पास है, 9.03% एफआई डोमेस्टिक के पास है, 21.58% एफआईएस लेकर बैठे हैं। रिटेल और अदर की मिलाकर 17.91% की होल्डिंग है, जिनमें से रिटेल इन्वेस्टर 10.29% की होल्डिंग लेकर बैठे हैं। देखिए ओवरऑल जियो मुझे ख़राब नहीं लगता है, बल्कि मैं एक ही चीज़ कहूँगा कि बहुत सारी खबरें यहाँ पर आपको आने वाले छः महीनों में सुनने को मिलेगी, पॉजिटिव खबर, और जिसका असर जो है वो काफ़ी पॉजिटिव ही होने वाला है इसके ऊपर। और यहाँ पर बाय ऑन डिप्स के मौके मुझे लगता है कि डेफिनेटली बनेंगे। जहाँ तक इनके इंश्योरेंस का लाइसेंस मिल जाएगा, पॉजिटिव खबर होगी। डिजिटल पेमेंट को लेकर भैया ये अपने साउंड बॉक्स लगाना शुरू कर देंगे और उसको लिए मार्केटिंग भी शुरू हो जाएगी। और मुझे लगता है कि मेन जो आईपीएल वाला जो सीज़न होगा इस इस टाइम का, वो बहुत बड़े पैमाने पर इनकी मार्केटिंग में निकलने वाला है। रीज़न ये है कि ब्रॉडकास्टिंग राइट्स जो है वो जियो सिनेमा के पास है और जियो जो है भाई साहब अपनी जितनी भी जियो फाइनेंशियल्स की जो प्रोडक्ट होगी, चाहे वो डिजिटल पेमेंट की बात करें, क्रेडिट कार्ड की बात करें, चाहे वो बात करी जाए यहाँ पर इंश्योरेंस की बात करी जाए, उसकी हैवी मार्केटिंग आपको आईपीएल के दौरान देखने को मिल सकती है और ये बड़ी बात होगी उस टाइम पर। और जैसे जैसे वो चीज़ें चलेगी शेयर में आपको तेज़ी तब देखने को मिलेगी। अभी भी एक महीने तक ये इसी रेंज के आसपास भटकता रहेगा। अगेन मैं कह दूँ अभी भी ये कोई बहुत ज़्यादा दम नहीं दिखाएगा, भटकता रहेगा ये। लेकिन असली तेज़ी मुझे लगता है कि मार्च के बाद यहाँ पर शुरू होती नज़र आ सकती है। कई सारी खबर आपको यहाँ पर सुनने को मिलेगी जिसका इम्पैक्ट तो डेफिनेटली पड़ेगा। और यही वजह है कि मैं अभी इतना ही कहूँगा कि धीरे धीरे ऐड करने के मौके आपको ढूंढने चाहिए। अभी भी देखो मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि यहीं पे खरीद लो, ठीक है। बॉटम अभी भी यहाँ से कहाँ तक नीचे जाएगा ये मैं नहीं जानता हूँ, ये कोई नहीं जानता, ठीक है। कहाँ तक जाएगा ये कोई नहीं जानता, लेकिन धीरे धीरे ऐड करने के मौके ज़रूर बनेंगे। और दो सौ रुपये का एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट यहाँ पर ज़रूर है, तो वो भी आपको यहाँ पर ध्यान में रखना चाहिए। और कंपनी ख़राब नहीं है, अच्छी कंपनी है, लेकिन अपने बिजनेस धीरे धीरे सेटअप कर रही है, अभी तक हुए नहीं है, जिसके चलते आप इसको वैल्यूएशन के हिसाब से अगर आप देखोगे तो बहुत महंगा लगेगा। लेकिन जैसे जैसे वो बिजनेस शुरू हो जाएंगे, वहाँ से रेवेन्यू प्रॉफिट आना शुरू हो जाएगा, तो वो पी रेशियो भी एडजस्ट होता हुआ आपको नजर आएगा और तब के टाइम पर। तो नज़र रखिए इस कंपनी के ऊपर और बेचने की ज़रूरत नहीं है। लॉन्ग टर्म का आपका नज़रिया होना चाहिए, टाइम लगेगा। और मेरे हिसाब से एक अच्छी मार्केटिंग जो है वो इस कंपनी की, इनकी प्रोडक्ट वगैरह की, वो आपको आईपीएल के दौरान देखने को मिल सकती है, ये मेरा मानना है। बाकी मर्जी आपकी है। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो। चैनल अगर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Jio Financial Services के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.